नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल kaushalya's desi kitchen में हार्दिक स्वागत है। आज नवरात्रि स्पेशल आज हम बनाएंगे साबूदाने की पूड़ी, एकदम से फूली फूली और ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से मुलायम, बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत ज़्यादा हेल्दी। तो आप हमारा वीडियो अंत तक देखिए कि कैसे बनाना है फूली फूली सी एकदम पूड़ी साबूदाने से। यहाँ पर मैंने साबूदाना एक कटोरी लिया है और हमारा छोटा साइज वाला है, आप कोई भी साइज का साबूदाना ले सकते हैं। अब इसके बाद हम ले लेते हैं यहाँ पर दो उबला आलू और इसको क्या करेंगे, आलू को छिलका हटा लिया है। अब हम इसको कद्दूकस से इस तरह से मैश कर लेंगे आलू। इस तरह से क्या होगा कि अच्छे से मैश हो जाएगा, ढेला ढेला बिल्कुल नहीं रहेगा। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे रेसिपी को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए कि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाएगा। और इसी तरह से दोनों आलू को हम कद्दूकस कर लेंगे, इस तरह से अच्छे से मैश कर लेंगे। दोस्तों अगर आप व्रत वाली साबूदाने की खिचड़ी बनाना चाहते हैं तो इसका लिंक मैंने आई बटन पर दिया हुआ है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। तो ये देखिए दोनों आलू को इसी तरह से हमने मैश कर लिया है बढ़िया से। इस तरह से क्या होता है कि आलू में बिल्कुल ढेला नहीं रहता है, अच्छे से मैश हो जाता है और साबूदाने में अच्छे से मिक्स भी हो जाएगा। अब यहाँ पर अदरक कुटा हुआ एक चम्मच लिया हमने और कुटा हुआ हरी मिर्च एक चम्मच लिया है, कूट लिया इसे, और दो चम्मच के अंदाज लिया है धनिया पत्ता, एक चम्मच जीरा और गोलकी कूटा हुआ एक चम्मच लिया है, कूट लिया है हमने। अब लेंगे कढ़ाई, इसी में डाल देंगे साबूदाना और लो फ्लेम पर दो मिनट तक इसे अच्छे से चला लेंगे। इससे क्या होगा कि हमारा साबूदाना जो है एकदम क्रिस्पी हो जाएगा और अच्छे से पिस जाएगा। अच्छे से हमारा पिस जाएगा तभी तो पूड़ी फूला फूला सा बनेगा। तो ये देखिए अच्छे से गर्म हो चुका है। चलिए इसे मिक्सर की जार में डालकर पीस लेते हैं। एकदम महीन पीसना है, एकदम फाइन, मोटा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, नहीं तो क्या होगा कि पूड़ी जब बेलेंगे तो फटेगा। तो यहाँ हम ढक्कन लगाकर पीस लेते हैं, एकदम फाइन पीस लेना है। और ये देखिए एकदम महीन हमने पीस लिया है गरम करके। अब इसको चाल लेना है एक छन्नी में कि जो मोटा बच जाए उसे आप बाद में पीस सकते हैं। आप अंत तक देखिए वीडियो हमारा कि कैसे साबूदाने से बिल्कुल फूला फूला सा पूड़ी एकदम ऊपर से करारा अंदर से नरम कैसे बनेगा और कैसे बनाना है, अंत तक देखिए। आगे अब मैं आपको बताऊंगी कैसे आपको पूड़ी फूला फूला सा बनाना है। इसी तरह से साबूदाने को चाल लेंगे बढ़िया से और जो मोटा वाला बचे फिर से पीस लेंगे। तो चलिए इसको फिर से मोटा वाला बचा हुआ पीस लेते हैं। तो यहाँ मैंने उसे भी पीस लिया है। सेला नमक बरत वाली डाल दिया है, जीरा एक चम्मच डाल दिया है, एक चम्मच गोलकी डाल दिया है, साथ में अदरक कूटा हुआ एक चम्मच डाल दिया है, एक चम्मच हरी मिर्च कूटा हुआ डाल दिया है, धनिया का पत्ता दो चम्मच का अंदाज डाल दिया हमने। अब उबला हुआ आलू को डाल दिया है। डालकर पहले आलू के साथ जो हमने साबूदाना का आटा बनाकर रखा है उसे अच्छे से मिक्स करना है कि अच्छे से आलू में मिक्स हो जाए और कितना पानी हमें डालकर सानना है ये हमको अंदाज मिल जाए। और पानी हमारा गर्म होना चाहिए, यानी गुनगुना पानी से इसे सानेंगे, बहुत ही सॉफ्ट बनेगा, एकदम क्रिस्पी और फूला फूला सा।
सान लेना है इसको बढ़िया से मसल मसल कर चार से पाँच मिनट तक आटे को खूब बढ़िया से सानना है, जैसे गेहूँ का आटा सानते हैं। अब गुनगुना पानी डालना है, यानी गर्म पानी डालकर सान लेना है, जितना पानी लगे उतना डालकर, जैसे हम रोटी का आटा लगाते हैं ना, वैसे ही सान लेना है इसे। सानने के बाद हम इसको क्या करेंगे, इसको करीबन एक से आधे घंटे तक रेस्ट पर छोड़ देंगे कि साबूदाना जो है अच्छे से फूल जाए और पूड़ी हमारा बहुत ही फूला फूला सा बने। तो बढ़िया से इसको सान लेंगे बढ़िया से। ये देखिए कितना आराम आराम से इसे सान लेना है बढ़िया से। दोस्तों आप हमें फेसबुक में भी फॉलो कर सकते हैं और इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं। तो ये देखिए इसे हमने किस तरह से सान लिया, बिल्कुल आपको लगेगा कि गेहूं का आटा है। अब ये हमारा सना चुका है। तो क्या करेंगे, इसके ऊपर से हम एक चम्मच घी डाल देंगे और घी डालकर चिकना कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। और इसको आधे घंटे कम से कम, अगर आप ज़्यादा भी रख सकते हैं तो आप रख सकते हैं। तो आधे घंटे तक करीबन इसे रख देना है रेस्ट पर। इस आटे को ढक देते हैं। अब यहाँ देखिए हमारा आधा घंटा हो चुका है और ये देखिए अब इसका लोई जो है हम बड़ा बड़ा लेंगे, क्योंकि हम एक बार में तीन चार पूड़ी बेल कर निकालेंगे। तो पूड़ी कैसे बेलना है इसे आपको हम बता दें, कोई भी व्रत वाला आटा आप लेकर बेल सकते हैं। आप गेहूं का भी आटा व्रत में लगता है तो गेहूं का आटा देकर आप इसे बेल सकते हैं। अगर आपका पूड़ी फूला फूला सा नहीं बन रहा है और बढ़िया आपका साबूदाना नहीं है तो इसमें आप दो चम्मच गेहूं का आटा मिक्स कर दीजिए, आपका पूड़ी एकदम सब फूला फूला बनेगा। तो चलिए इसको मैंने तो मैं आटा नहीं मिक्स किया हुआ है। ये देखिए साइड साइड से फट रहा साबूदाना जो है, तो इसको कैसे हमें एकदम गोल गोल बनाना है ये आपको हम बताते हैं। पहले हम बेल लेंगे और एक कटोरी के मदद से इसको हम जितना पूड़ी आट जाए उतना हम काट लेंगे। ये देखिए इस तरह से क्या होगा कि पूड़ी हमारा एकदम चिकना चिकना बनेगा और बिल्कुल फटा फटा सा नहीं बनेगा। तो ये देखिए इस तरह से काट कर निकाल लेंगे। अब बाकी जो बचा है उसे भी हम बेल लेंगे इसी तरह से और काट काट कर पूड़ी सारा निकाल कर रख लेंगे और बेलने के बाद इसे तलेंगे। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं। ये देखिए एक बड़ा लोई ले लेंगे और गेहूं का आटा डालकर, गेहूं का भोग में हलवा भी बनता है तो आप इसे बनाकर इस तरह से खा सकते हैं। गेहूं के आटे हल्का हल्का छींट देंगे और इसके ऊपर हम इसे बेल लेंगे बढ़िया से। कोई भी व्रत का आटा आप इसे डालकर बेल सकते हैं और आपका पूड़ी ना फूले तो ज़रूर आप इसमें दो चम्मच गेहूं का आटा डालिए, पूड़ी एकदम फूला फूला से बनेगा। कभी होता है कि साबूदाना आपका बढ़िया नहीं रहता है या मोटा पिस जाता है तो पूड़ी नहीं फूलता है। तो ये देखिए इस तरह से जितना अट जाए उतना हम काट लेंगे पूड़ी और एक बार एक बर्तन में रख लेंगे, बिल्कुल सटता नहीं है, चिपकता नहीं है।
आप एक के ऊपर एक भी रख सकते हैं, हल्के से मोटाई से मैंने बेला है, क्योंकि मैंने इसमें जीरा डाला हुआ है ना, तो फूट जाएगा तो नहीं फूलेगा, इसलिए मैंने थोड़ा मोटा मोटा ही रखा है, हल्का सा, बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है। अब इसे मैंने इतना बेल कर रख लिया है एक थाली भर। अब चलिए इसको तलते हैं, कैसे तलना है। कोई भी तेल आप जिसमें आप खाते हैं, घी में, तेल में, डलडा में, व्रत में आप जो तेल इस्तेमाल करते हैं उस तेल में इसे आप तल सकते हैं। गरम तेल में इसे तलना है। तो यहाँ पर एटी परसेंट हमारा तेल जो है गरम है। और बस इस तरह से तेल का छींटा मारना है। जितना आप तेल, मेरा तेल कम है, अगर आप ज़्यादा डालते हैं तेल तो आपका पूड़ी जो है ज़्यादा डलेगा। तो मैंने यहाँ पर एक ही एक ही करके डाला है, एक दो करके ऐसे ही डालते जाएंगे और आसानी से तलते जाएंगे। बस इस तरह से तेल का छींटा मारते जाना है। एक तरफ फूल जाए तो इसे पलट लेना है और इसको गोल्डन ब्राउन होने तक तलना है। बहुत ही यम्मी लगता है, आप बिना सब्जी के खा सकते हैं, मेरा दावा है। इतना टेस्टी और इतना ये हेल्दी है और इसे खाने से बहुत ही एनर्जी मिलता है व्रत में। तो ये देखिए मैंने तल कर निकाल लिया है, दूसरा भी इसी तरह से डालेंगे। जितना अट जाए उतना आपको डालना है, बस इस तरह से हिलाते रहना है। ये देखिए जैसे हम गोलगप्पा छानते हैं ना, हिलाते रहते हैं, उसी तरह से इसे भी हिलाना है। और ये पूड़ी जो है एकदम मैदा, कचौड़ी, पकौड़ी सारा फेल कर देगा। इसका टेस्ट इतना बेटर है और खाने में इतना स्वादिष्ट लगता है कि कोई सब्जी की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए इसको इसी तरह से हम तल लेंगे और जितना पूड़ी है इसी तरह से अलट पलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेंगे। बहुत ही टेस्टी लगता है, ये मुझे बेहद पसंद है और मेरे बच्चों को भी पसंद है इसी तरह से। तो सारे पूड़ी इसी तरह से डाल डाल कर छान लेंगे। आप देख सकते हैं कि सारे पूड़ी फूल रहे हैं। तो इसी तरह से तल लेना है। ध्यान रखिए कि कभी भी आपका sabudana ka puri नहीं फूलता हो तो दो चम्मच गेहूं का आटा व्रत में खाया जाता है, आप इस्तेमाल कर सकते हैं, आपका पूड़ी भी एकदम फूला फूला से बनेगा। तो ये देखिए इसका मेन टेक्निक है कि इसका आटा जो है महीन पीसना है, मोटा नहीं होना चाहिए, तभी आपका पूड़ी जो है फूला फूला सा बनेगा। अगर मोटा है तो उसमें दो चम्मच गेहूं का आटा मिक्स कीजिए, आपका पूड़ी फूला फूला सा बनेगा। तो ये देखिए हमारा पूड़ी बन चुका है। तो चलिए इसको गर्मा गर्म परोसते हैं। और ये व्रत में बहुत ही हेल्दी है, बहुत ही यम्मी है। तो आप इस तरह से पूड़ी ज़रूर बनाइए व्रत में और इन्जॉय कीजिए। दुर्गा पूजा के शुभ अवसर पर आप ये पूड़ी ज़रूर बनाइए। व्रत में खाने वाली पूड़ी है और किसी भी व्रत में आप अगर साबूदाना खाते हैं तो ये पूड़ी आप बनाकर खा सकते हैं सेला नमक के साथ, बहुत टेस्टी लगता है। तो ये देखिए सारे पूड़ी जो है हमारा एकदम से फूला फूला बना है। साथ में ये भंडारे वाली आलू की सब्जी है जो खाने में एकदम यम्मी लगेगा। आप इस तरह से भी खा सकते हैं बिना सब्जी के। और यहाँ पर मैंने भंडारे वाली आलू की सब्जी परोसा है, बहुत ही टेस्टी है।
अगर आपको हमारा recipe पसंद आए तो हमारे recipe को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो ये देखिए हमारा पूड़ी आप देख सकते हैं कितना स्पॉन्जी, कितना एकदम जालीदार बना है और एकदम फूला फूला सा बना है, सॉफ्ट नरम, ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से मुलायम। व्रत में ये चार चांद लगा देगा, खाते ही मुंह में घुल जाएगा। ये आलू की सब्जी भंडारे वाली और ये व्रत वाली पूड़ी। फिर से मिलती हूँ एक नई recipe के साथ।